हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाले हैं ntpc की आई हुई नई वैकेंसी के बारे में, जहां पे दोस्तों फ्रेशर्स के ऑल ओवर इंडिया कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। ध्यान से सुनेंगे तो आपकी सारी डाउट्स जो यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो बात कर रहे हैं दोस्तों यहाँ पे नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ की। तो यहाँ पे दोस्तों जो नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ है, अगर सबसे ज़्यादा वैकेंसीज़ की बात करें जाए तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए बाईस दो सौ पोस्ट है, एक सौ बीस दोस्तों यहाँ पे इलेक्ट्रिकल के लिए है, इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए अस्सी पोस्ट, और जो सिविल वाले कैंडिडेट हैं उनके लिए तीस पोस्ट यहाँ पे आई है। माइनिंग वाले जो कैंडिडेट हैं दोस्तों उनके लिए जो है सिक्सटी फाइव वैकेंसीज हैं। तो ये जो है दोस्तों यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसीज़ का डिस्ट्रीब्यूशन है, अगर देख सकते हो। अगर मैं थोड़ा इसको जूम कर देता हूँ तो यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसीज़ का डिस्ट्रीब्यूशन आप देख रहे हैं। अगर मैं इसी में बात करूँ दोस्तों कि जनरल कैटेगरी के लिए मैकेनिकल ब्रांच पर अगर मैं फोकस करूँ तो एटी सेवन वैकेंसीज़ हैं, ई डब्ल्यू एस में नाइनटीन, ओ बी सी में फिफ्टी नाइन, एस सी में जो है बाईस और एस टी कैंडिडेट के लिए तेरह पोस्ट यहाँ पे आई हुई है। Then दोस्तों यहाँ पे जो एज लिमिट रखी गई है उसमें जो है सत्ताईस साल जो है जनरल की कैंडिडेट के लिए जो है एज लिमिट रखा गया है। बाकी जो एज लिमिट का रिलैक्सेशन है तीन साल O B C N C L के लिए और पाँच साल जो है एस सी एस टी को जो है यहाँ पे दिया जाएगा। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूं आपके ग्रेजुएशन में जो है बी बी टेक होना ज़रूरी है और 55 परसेंटेज होना ज़रूरी है, तब जाके आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों आपको जो है gate में जो gate 2023 है उसमें अपीयर्ड होना ज़रूरी है। तो अगर आपने gate 2023 दिया हुआ है या फिर अपीयर्ड किए हुए हैं इस डिसिप्लिन में तो आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी की अगर मैं बात करूं दोस्तों यहाँ पे जो सैलरी है तो बेसिक पे जो है आपका चालीस हज़ार से लेकर एक लाख चालीस हज़ार तक जो है आपको यहाँ पे बेसिक पे, इसके साथ साथ जो बाकी फैसिलिटीज़ है वो आपको जो है यहाँ पे मिलेगी। जॉब लोकेशन दोस्तों ऑल ओवर इंडिया है। अगर आप यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो ऑल ओवर इंडिया के लिए अप्लाई करेंगे और ये फॉर्म जो है आप ऑनलाइन फिलअप करेंगे। ऑनलाइन फिलअप करने के लिए लिंक मैंने दिया हुआ है, आप वहाँ से फिलअप कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट डेट की बात की जाए दोस्तों तो छः अक्टूबर 2023 से ये फॉर्म स्टार्ट हो रहा है और 20 अक्टूबर 2023 तक जो इस फॉर्म एक्टिवेट रहेगा, जहां से आप ऑनलाइन फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। ऑनलाइन फॉर्म को फिलअप करने के लिए आपको करना कुछ नहीं है, लिंक दिया हुआ है, सीधे लिंक पे क्लिक करेंगे। <clears throat> आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आएगा। यहाँ पे जो है सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। रजिस्ट्रेशन में दोस्तों जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का प्लेटफॉर्म खुल के आएगा। अब यहाँ पे दोस्तों नीचे आप जाते हो तो यहाँ पे देख सकते हो आपका नाम, कैटेगरी, जेंडर, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे father's name, father's occupation, mother's name, mother occupation, इसका करंट एड्रेस जो आपको डालना है, जो भी आपका एड्रेस है, रिलीजन आपको बताना है। इसके बाद यहाँ पे डोमिसाइल वगैरह पूछ रखा है, अगर आप जम्मू कश्मीर के हैं तो यस नो में जवाब दे सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अगर आपके ntpc में कोई एम्प्लॉय काम, मतलब आपके फादर मदर काम करते हैं तो येस नो में इंडिकेशन दे सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैरिटल स्टेटस है, डेट ऑफ मैरिज है, mobile number, mail ID, father's date of birth, mother's date of birth पूछा गया है। यहाँ पे I am not robot पे क्लिक करके सेवन रजिस्टर पे क्लिक कर देंगे तो आपका जो फॉर्म है रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। आपका एक रजिस्ट्रेशन नंबर आएगा, उस रजिस्ट्रेशन नंबर पे आपको करना क्या है, लॉगिन अप्लाई पे क्लिक करना है। यहाँ पे लॉगिन अप्लाई पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका यूज़र जो आईडी बना हुआ है, जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आया हुआ है और जो आपने रजिस्टर मेल आईडी दिया हुआ है, उसे आप लॉगिन कर लेंगे, आपका जो फॉर्म है वो लॉगिन हो जाएगा। तो इस प्रकार दोस्तों आप यहाँ पे फॉर्म को भी फिलअप कर सकते हैं। और यहाँ पे फॉर्म को फिलअप करने के लिए आपको तीन सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ी भी लिया जा रहा है। S C S T candidate के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। बाकी और भी वीडियोस देखने के लिए जहाँ पे कोई भी gate स्कोर नहीं मांगा हुआ है, आप देख सकते हैं हमारे चैनल में उसके रिगार्डिंग वीडियो दे रखा है। आज के बस इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।